हेलो दोस्तो, स्टेडी जोनके गोवरेंट जोब्स के चैनल पर आप से भी का स्वागत है आल इंडिया गोवरेंट जोब्स की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और इस यूडियो को जाए ज्यादा लाइक और शेर करें आज मैं जिन वेकैंसिज के बारें बताने जारा हूँ, वो स्टेट बैंक आफ इंडिया में निकली हुए है और ये वेकैंसिज निकली हुए है जूनियर एसोसियेट की इसके लिए आप ओनलाइन रेजिस्टेशन करना होगा, आपको ओनलाइन फॉर्म फिल करना होगा पॉस्टेश और ल्ड की, वी आई की, ही की, यानि हेरिंग इंपेर्ड, पी डबलुड यानि ये पी डबलुड काटेग्री में आते है पर्सनल विद डिसेबिलिटी, एक सर्विसमेन की अलग पॉस्टेश दी हुए है और ब्लोकेज वेकैंसिज अलग दी हुए है, इनका अलग अलग स्टेट में, गुजराता अंदर प्रदेश करना, टक्मत अप्रदेश 37 गड ये हर एक स्टेट में ये वेकैंसिज निकल वी है, इस परकार से आपकी टोटल वेकैंसिज 9,633 हो जाती है, इसमें आपकी एजुकेशन कॉलिफिकेशन क्या रहेगी, इसमें इज लिमिट क्या रहेगी, इसमें पहले प्रेमली टेस्ट होगा, जो की 100 मार्क्स का होगा, 100 कोशन आएंगे, एक गंटे का टाइम होगा, और इसमें इंगलिस के 30 कोशन आएंगे, 30 मार्क्स के इंगलिस का डूरेशन रहेगा, 20 मिनट्स नुमेरिकल एबिलिटी, यानि मैथ के 35 कोशन आएंगे, 20 मिनट्स का इसका भी टाइम रहेगा, और रिजिनिंग के भी 35 कोशन आएंगे, इसका भी 20 मिनट्स का टाइम रहेगा, नेक्स्ट जो प्री क्लियर करेगा, यानि जो टोटल नंबर वेकेंसी है, उससे 10 गुना 40 मिनट्स, इसमें जर्नल अवेरनेस या फाइनेस अवेरनेस के 50 कोशन आएंगे, 50 मार्क्स के डूरेशन रहेगा, 35 मिनट्स, जर्नल इंगलिस के 40 कोशन आएंगे, 40 मार्क्स के डूरेशन रहेगा, इसका 35 मिनट्स, और कॉंटिटी अप्टिट्यूड के 50 कोशन आएंगे, 50 marks के 45 minutes इसका duration रहेगा और reasoning के 50 question आएंगे 60 marks के और 45 minutes इसका time duration रहेगा इस प्रकार से आपके total 190 question आएंगे 200 marks के और इसमें 1 4th negative marking रहेगी इसमें आपके fees charges क्या रहेंगे SC, ST, PWD और X servicemen के लिए 100 रुपे चार्ज रहेंगे form fill करने के लिए और जर्नल और OBC के लिए 600 रुपे charges रहेंगे Thank you guys for watching our video आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिक कर ज़र बताइए और इस वीडियो को जाए ज़्यादा like और share करें